दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pkeducationcore पर। ये पूरा पार्लियामेंट से संबंधित हम चीज़ों को पढ़ रहे हैं। इससे पिछले वाले वीडियो जिन लोगों ने नहीं देखे हैं उन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप उसे वहां से देख सकते हैं। बिना देर किए हुए हम शुरू करते हैं संसद की बहुक्रियात्मक भूमिका। बात यहाँ पर करी जा रही है कि संसद की क्या भूमिका है, कितने तरीके के ये कार्यों को संपादित करती है, कितने तरीके से ये काम करती है, उन्हीं के बारे में आज हम ये जानेंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कर देना। भारतीय राजनीति प्रशासनिक व्यवस्था में संसद एक केंद्रीय स्थिति रखती है, एक ऐसी स्थिति रखती है जिसके चारों तरफ सारे काम करे जाते हैं और उसकी बहुक्रियात्मक भूमिका होती है। ये बहुत सारे कार्यों को संपन्न करती है। इसे विशेष शक्तियां प्राप्त हैं। इसकी शक्तियां एवं कार्यों को निम्नलिखित शीर्षकों के तहत वर्गीकृत किया जा सकता है। ये जितना भी टॉपिक है मैं एम लक्ष्मीकांत सर की जो बुक है उससे लेती हूँ। तो अगर आप लोग मुझसे पीडीएफ पर जुड़ना चाहते हैं तो Pkeducationcore के नाम से आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखते हैं कौन कौन सी शक्तियां हैं। एक तो है विधायी शक्तियां एवं कार्य, दूसरा है कार्यकारी शक्तियां एवं कार्य, तीसरा है वित्तीय शक्तियां एवं कार्य, और चौथा है सांविधिक शक्तियां एवं कार्य, पांचवा है न्यायिक शक्तियां एवं कार्य, और अगला है निर्वाचक शक्तियां एवं कार्य, अन्य शक्तियां एवं कार्य। अब इन सभी को एक एक करके हम बहुत विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे। तो देखते हैं विधायी शक्तियां एवं कार्य क्या क्या है संसद के पास, कौन कौन से वे कानून या इस तरीके के काम कर सकती है। संसद का प्राथमिक कार्य है देश के संचालन के लिए विधियां बनाना। देखिए, कोई भी देश संचालित होता है या चलता है किसी भी तरीके से तो कुछ नियम कानून, कुछ तो लॉ होते हैं, उनके लिए बात करी जाती है कि कुछ ऐसी विधियां बनाई जाएं जो किसके थ्रू बनाई जाएंगी संसद के थ्रू या देश के संचालन के लिए। इसके पास संघ सूची के विषय, ये सारे के सारे जो विषय हैं डिटेल में मैंने डिस्कस किए हुए पिछले पुराने वाले वीडियोस में, जब मैंने पॉलिटिक्स शुरू ही की थी उस टाइम पर इन सभी को मैंने बताया हुआ है। तो जिन लोगों ने नहीं देखा है उनको जाकर लिंक में आप देख सकते हैं। इसमें मूल रूप से 97 विषय थे एवं अगर बात करें वर्तमान में कितने विषय हैं, 99 विषय हैं इसमें, 99 विषय। तथा अवशिष्ट विषयों में वे विषय जो किसी भी सूची में शामिल नहीं होते हैं उस पर भी कौन नियम बनाता है, उस पर भी संसद ही नियम बनाती है। पर विधि बनाने का विशिष्ट अधिकार है। यदि दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य किसी विषय पर विवाद हो जाता है, कोई स्टेट ए है और कोई स्टेट अगर बी है, अगर इन दोनों राज्यों में कोई मतभेद हो जाता है किसी भी चीज़ को लेकर या कोई भी विवाद है किसी भी विषय पर, तो कौन हल करेगा उसका विवाद? संसद।
तो संसद समवर्ती सूची के विषयों पर, जिनमें मूल रूप से 47 एवं वर्तमान में 52 विषय हैं, कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि कितने विषय बचे हैं समवर्ती सूची में या कितने विषय बढ़ गए और कितने विषय अगर संचालित हैं या फिर हैं किसमें, पूछ लिया जाता है कि केंद्र सूची में कितने विषय हैं। तो ये सारे आपको पता होने चाहिए। पर भी यह क्या कर सकती है, विधि बना सकती है। अर्थात दो राज्यों के मध्य विवाद की स्थिति में संसद की विधि राज्य विधानमंडल पर प्रभावी होगी। जो राज्य के विधानमंडल हैं, अगर इन्होंने कोई विधि बनाई है तो उसके ऊपर जो संसद की विधि होगी वो अधिक प्रभावी होगी। संविधान संसद को राज्य सूची के विषयों पर विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है। क्या करता है संविधान जो देता है संसद को राज्य सूची के विषय पर भी विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है, जिसमें कितने विषय हैं, पहले 66 थे लेकिन बाद में घटकर कितने हो गए, 61 हो गए। ये मैंने पढ़ाया था जब संघीय ढांचा बताया था, तो उस समय पर मैंने पूरा बताया था कि किस किस तरीके से संघ के पास शक्तियां ज्यादा हैं। ऐसा निम्नलिखित 5 असामान्य परिस्थितियों के अंतर्गत हो सकता है जब संसद राज्य की सूचियों पर, राज्य की जो विषय सूची है उन पर कानून बना सकती है। तो वो कौन कौन सी हैं? जब राज्यसभा इसके लिए एक संकल्प पास कर दे, या फिर राष्ट्रीय आपातकाल लगा हो, या फिर दो या दो से अधिक राज्य संसद से ऐसा संयुक्त अनुरोध करें, दोनों मिल दो राज्य या दो से अधिक राज्य ऐसा मिलकर अनुरोध करें कि इस विधि पर, इस विषय पर कानून संसद बनाए, या फिर जब अंतर्राष्ट्रीय समझौते, संधि एवं समझौते के तहत ऐसा करना जरूरी समझा जाए, जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो। तो आपको समझ में आए, ऐसे 5 पॉइंट हैं जहां पर राज्य की जो विधानमंडल है उसके कानून के ऊपर कौन सा कानून चलेगा, संसद का। राष्ट्रपति द्वारा जारी सभी अध्यादेशों को संसद 6 सप्ताह के भीतर स्वीकृति मिलनी चाहिए। बात करी जा रही है कि जब राष्ट्रपति के द्वारा जारी जितने भी अध्यादेश होंगे वो 6 सप्ताहों के भीतर उनको स्वीकृति मिल जानी चाहिए। मैंने अध्यादेश से लेकर भी पूरा टॉपिक समझाया है, जिन लोगों ने नहीं देखा उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यदि यह अवधि के भीतर अध्यादेश को संसद की स्वीकृति नहीं मिलती है तो क्या होगा, वह अपने आप ही निष्प्रभावी हो जाता है। संसद विधियों का खाका तैयार करती है और मूल विधि के ढांचे में ही विस्तृत और नियम बनाने के लिए कार्यपालिका को अधिकार देती है। मतलब क्या कहती है कि जो एक तरीके का जो विधियां हैं उनका पूरा खाका तैयार करेगी और क्या करेगी, मूल विधि और ढांचे में ही उनको नहीं बदला जाएगा, उसमें क्या होगा, विस्तृत करके नियम बनाए उनमें और फिर उनको जो कार्यपालिका है उसको अधिकार प्रदान कर देती है। इसे प्रत्यायोजित विधान या कार्यपालिका विधान या अधीनस्थ विधान कहा जाता है। ऐसे नियमों और विनिमयों की जांच के लिए संसद के समक्ष भी इनको रखा जाता है। अब दूसरा देखते हैं कार्यकारी शक्तियां एवं कार्य। अब कार्यकारी शक्तियां क्या हैं? संविधान के सरकार के संसदीय रूप की स्थापना की है। जो हमारा भारत है और उसने जो संविधान लिया है, संविधान ने सरकार के संसदीय रूप की स्थापना की है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, कई बार UPSC में पूछा गया है, कई बार यूपीपीसीएस में पूछा जाता है। बस फर्क इतना है कि UPSC में स्टेटमेंट के तौर पर पूछा जाता है और UPSC में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। कि अब क्या है कि स्थापना की है जिसके कार्यकारिणी अपनी नीतियों एवं कार्यों के लिए संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। इस तरह संसद कार्यकारिणी पर प्रश्नकाल, शून्यकाल, आधे घंटे की चर्चा, अल्पावधि चर्चा, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव, अविश्वास प्रस्ताव, निंदा प्रस्ताव और अन्य चर्चाओं के जरिए नियंत्रण रखती है। जितने भी संसद के जो कार्यकाल है उससे जुड़े हुए जितने भी पॉइंट्स हैं, मैंने सभी को एक एक करके डिस्क्राइब किया हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मौजूद है, आप वहां से उनको ज़रूर देखिएगा तो आपको बहुत ज़्यादा समझ में आएगा। यह अपनी समितियों जैसे सरकारी आश्वासनों संबंधी समिति, अधीनस्थ विधान संबंधी समिति और याचिका समिति इत्यादि के माध्यम से कार्यपालिका के कार्यों का क्या करती है, अधीक्षण करती है। सामान्यतः मंत्री संसद के प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होते हैं, लेकिन इसमें भी क्या बात है कि Lok Sabha के प्रति विशेष रूप से जो मंत्री परिषद होती है वो Lok Sabha के प्रति विशेष रूप से जिम्मेदार होती है, सामूहिक रूप से। सामूहिक उत्तरदायित्व के एक भाग के रूप में प्रत्येक व्यक्ति की व्यक्तिगत जिम्मेदारी होती है। प्रत्येक मंत्री अपने मंत्रालय के कार्यों के प्रति उत्तरदायी होता है। जो भी मंत्री हैं, जितने भी कार्यालय हैं, शिक्षा विभाग हो गया या फिर सड़क परिवहन विभाग हो गया या कपड़ा उद्योग विभाग, जितने भी हैं, सभी के सभी मंत्रालय क्या होते हैं, अपने कार्यों के प्रति उत्तरदायी होते हैं। इसका मतलब ये है कि वे तब तक अपने पद पर बने रह सकते हैं जब तक कि उन्हें Lok Sabha में बहुमत प्राप्त है। जब तक उन्हें Lok Sabha में बहुमत प्राप्त रहेगा तब तक वो अपने पद पर बने रहेंगे। इसका अभिप्राय यही हुआ कि मंत्री परिषद को अविश्वास प्रस्ताव पारित करके हटाया जा सकता है। तो इसका मतलब क्या होता है, अगर अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाता है तो सरकारें गिर जाती हैं। Lok Sabha सरकार के प्रति विश्वास की कमी का प्रस्ताव निम्नलिखित तरीके से ला सकती है। अब देखते हैं कि विश्वास की कमी, अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया वो एक अलग बात है, अगर विश्वास प्रस्ताव की जो कमी है उनको किस किस तरीके से देखा जाता है देखते हैं। राष्ट्रपति की उद्घाटन भाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव को पास ना करके। दूसरा है धन विधेयक को क्या किया जाए, अस्वीकार कर दिया जाए। निंदा प्रस्ताव या स्थगन प्रस्ताव को पास कर दिया जाए। इन मैंने बताया था निंदा प्रस्ताव से सरकार नहीं गिरती है, लेकिन जो विश्वास की कमी दिखाई जा सकती है। आवश्यक मुद्दे पर सरकार को हराकर कटौती प्रस्ताव को पारित करके। कटौती प्रस्ताव भी मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से कटौती प्रस्ताव लाया जाता है। तीन तरीके के कटौती प्रस्ताव मैंने बताए थे आपको। पहला बताया था मैंने नीति कटौती प्रस्ताव, दूसरा बताया था आर्थिक कटौती और तीसरा बताया था सांकेतिक कटौती। तीनों को मैंने बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया हुआ है, आप चाहें तो पिछले वाले वीडियो में देख सकते हैं।
इसलिए यह कहा गया है कि संसद का पहला कार्य ऐसे समूह का चयन करना है जो सरकार बनाए, उसे सत्ता में बने रहने के लिए तब तक सहायता प्रदान करे जब तक कि इसका विश्वास हो, और विश्वास ना हो तो उसे हटाकर अगले सामान्य चुनाव में लोगों पर छोड़ देना। मतलब क्या है, जनता पर अगर इस बार कोई मंत्री परिषद बनी और ये सरकार अगर गिर जाती है या अविश्वास प्रस्ताव हो जाता है तो दोबारा क्या होता है, दोबारा फिर सामान्य चुनाव होंगे और इसको फिर से जनता पर छोड़ दिया जाएगा। जनता फिर जिसको चुनती है उसी के हिसाब से निर्णय लिए जाते हैं। तो अब देखते हैं वित्तीय शक्तियां एवं कार्य। वित्तीय शक्तियों में अगर बात करते हैं, संसद की सहमति के बिना कार्यपालिका ना ही किसी कर को उगाही कर सकती है और ना ही उस पर कोई कर लगा सकती है, ना ही किसी प्रकार का व्यय कर सकती है। जितना भी संसद की शक्तियों के बिना, मतलब संसद के परमिशन के बिना कार्यपालिका जो होती है किसी भी टैक्स को ना तो बढ़ा सकती है, ना घटा सकती है, ना उसको कहीं और तरीके से उसको उगाही कर सकती है और ना ही किसी तरीके का और व्यय कर सकती है। इसलिए बजट को स्वीकृति के लिए संसद के समक्ष ही रखा जाता है। देखिए संसद क्या है, जनता के चुने हुए प्रतिनिधि तो संसद में पहुंचते हैं, तो हम उसे जनता के जो भी वो काम करते हैं वो जनता के प्रति, जनता के तरफ से ही तो करते हैं। तो बजट के माध्यम से संसद सरकार को आगामी वित्त वर्ष में आय एवं व्यय की अनुमति प्रदान करती है। संसद विभिन्न वित्तीय समितियों के माध्यम से सरकार के खर्चों की भी जांच करती है कि सरकार ने किस तरीके के और कितने तरीके के खर्चे किए गए हैं, उस पर नियंत्रण रखती है। इन समितियों में अगर देखा जाए तो लोक लेखा समिति मैंने बताया था काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्राकलन समिति, सार्वजनिक उपक्रम से संबंधित समिति, ये सारी की सारी समितियां बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। कई बार एग्जाम में इनमें डिटेल में भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैंने डिटेल में इन सबको बताया है। ये अवैध, अनियमित, अमान्य, अनुचित प्रयोगों एवं सार्वजनिक खर्चों के दुरुपयोग के मामले को सामने लाती हैं। ये लाती हैं कि जो धन खर्च हो रहा है वो किस तरीके से हो रहा है, क्या जो चीज़ के लिए मांगा गया था धन वाकई उसी के लिए खर्च हो रहा है या फिर किसी और काम में खर्च हो रहा है। इसलिए कार्यपालिका के वित्तीय मामलों पर संसद का नियंत्रण निम्न दो तरीके से संभव हो पाता है। पहला क्या है, बजटीय नियंत्रण, जो कि बजट के प्रभावी होने से पूर्व अनुदान मांगों के रूप में भी होता है। और दूसरा है उत्तर बजटीय नियंत्रण, जो अनुदान मांगों को स्वीकृति दिए जाने के पश्चात तीन वित्तीय समितियों के माध्यम से स्थापित किया जाता है। समितियां वित्तीय इसलिए बनाई जाती हैं, इन पर जांच पड़ताल हो सके और उनकी कमियों को और अच्छाइयों को देखा जा सके। बजट वार्षिकता के सिद्धांत पर आधारित होता है, जिसमें संसद सरकार को एक वर्ष में व्यय करने के लिए धन उपलब्ध कराती है। क्या करती है, सरकार को एक वर्ष में जो व्यय करने हैं उसके लिए धन को उपलब्ध कराती है। यदि मंजूर किया गया धन वर्ष के अंत तक व्यय नहीं होता तो शेष धन का ह्रास हो जाता है तथा भारत की संचित निधि में ये वापस से चला जाता है। इस प्रक्रिया को ह्रास का सिद्धांत कहते हैं। इसे संसद का प्रभावी वित्तीय नियंत्रण स्थापित रहता है।
और उसकी अनुमति के बिना कोई भी आरक्षित कोष नहीं बनाया जा सकता है। हालांकि इस सिद्धांत के कारण वित्त वर्ष के अंत में व्यय का भारी कार्य उत्पन्न हो जाता है, जिसे मार्च रश कहते हैं। तो ये देखिए कितनी सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं संसद के लिए, संसद कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब देखते हैं संवैधानिक शक्तियां एवं कार्य। अब इसकी संवैधानिक शक्तियां क्या क्या हैं। संसद में संविधान संशोधन शक्तियां निहित हैं। वह संविधान में किसी भी प्रकार का प्रावधान जोड़कर, समाप्त करके या फिर उसे संशोधित करके इसमें संशोधन कर सकती है। कोई भी आर्टिकल है उसमें जोड़ना, घटाना या उसमें अमेंडमेंट करना, ये सारे काम कौन करता है? संसद करता है। संविधान के मुख्य भागों को विशेष बहुमत द्वारा संशोधित किया जाता है। संविधान की कुछ अन्य व्यवस्थाओं को साधारण बहुमत द्वारा संसद बदल सकती है। यह बहुमत संसद में उपलब्ध सदस्यों के बीच में तय होता है। कुछ व्यवस्थाएं ऐसी भी हैं जिसमें संसद विशेष बहुमत एवं करीब आधे विधान मंडलों की सहमति के बाद ही संशोधित कर सकती है। जो मैंने बताया था जब कि संविधान संशोधन कितने तरीके से किया जा सकता है, तो 3 तरीके से किया जा सकता है। इन सारे को मैंने पुराने वाले वीडियोस में अच्छे से बताया है, आप जाकर वहां पर पूरा देख सकते हैं। यहाँ पर हम जब मैं संघवाद पढ़ा रही थी तब यहाँ पर मैं संसद से संबंधित बातों को ही कर रही हूँ। कुछ ही संशोधन ऐसे हैं जिनमें संसद विशेष बहुमत एवं आधे से अधिक राज्यों की सहमति से संशोधित कर सकती है। हालांकि संविधान संशोधन की प्रक्रिया की शुरुआत पूर्णतः संसद पर ही निर्भर करती है, न कि राज्य के विधानमंडलों पर। ये बात ध्यान रखने वाली बात है कि संविधान में जो संशोधन किए जाएंगे वो राज्यों के अकॉर्डिंग नहीं होंगे, राज्य के विधानमंडल वो होंगे संसद के ऊपर। इसका केवल एक अपवाद है, वह है कि कोई भी राज्य इस आशय पर प्रस्ताव पारित कर सकता है कि अमुक राज्य में विधान परिषद का गठन कर दिया जाए या उसे समाप्त कर दिया जाए। बस विधान परिषद को लेकर ये चीज़ मंजूर की जा सकती है कि या तो उसका गठन कर दिया जाए या फिर उसे समाप्त कर दिया जाए। प्रस्ताव के आधार पर संसद संविधान में आवश्यक संशोधन करती है। संसद 3 प्रकार से संविधान में संशोधन कर सकती है। कौन कौन से वो प्रकार हैं? साधारण बहुमत द्वारा, विशेष बहुमत द्वारा और विशेष बहुमत द्वारा लेकिन आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडलों की स्वीकृति के साथ ये काम कर सकती है। संसद की यह शक्ति असीमित नहीं है, यह संविधान के मूल ढांचे की शर्तानुसार है। दूसरे शब्दों में संसद संविधान के मूल ढांचे के अलावा किसी भी व्यवस्था में संशोधन कर सकती है। यह निर्णय उच्चतम न्यायालय ने केशवानंद भारती मामले 1973, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मामला है, इसके बारे में मैंने पूरा डिटेल में बताया हुआ है और अलग से एक और पूरा वीडियो बना दूंगी इसके बारे में। ये मामला इतना महत्वपूर्ण है, बहुत बार UPSC में, यूपीपीसीएस में, बाकी अदर स्टेट एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है ये। एवं मिनर्वा मिल मामले 1980 में दिया गया था। संविधान का मूल ढांचा भी मैंने बताया था कि मूल ढांचे में क्या क्या चीजें आती हैं, जाके अगर नहीं देखा है तो पुराने वाले वीडियो आप देख सकते हैं। न्यायिक शक्तियां एवं कार्य। संसद की न्यायिक शक्तियों और कार्यों में निम्नलिखित शामिल हैं। संविधान के उल्लंघन पर राष्ट्रपति को पदमुक्त कर सकती है।
यह उपराष्ट्रपति को उसके पद से भी हटा सकती है। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सहित एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, मुख्य चुनाव आयुक्त, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को हटाने के लिए राष्ट्रपति को क्या कर सकती है? सिफारिश भी कर सकती है। यह अपने सदस्यों या बाहरी लोगों को इसकी अवमानना या विशेष अधिकारों के उल्लंघन के लिए भी दंडित कर सकती है। अब देखते हैं निर्वाचक शक्तियां और कार्य क्या क्या हैं। निर्वाचक शक्तियों में देखेंगे, संसद राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य विधानसभाओं के साथ भाग लेती हैं और उपराष्ट्रपति को चुनती हैं। Lok Sabha अपने अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष को चुनती है, जबकि राज्यसभा उपसभापति का चयन करती है। सभापति का क्यों नहीं करती? क्योंकि वह इसका सदस्य नहीं होता है किसी भी सदन का। संसद को यह भी शक्ति है कि वह राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित नियम को बना सकती है, उनमें संशोधन भी कर सकती है। वह संसद के दोनों सदनों एवं राज्य विधायिका के निर्वाचन से संबंधित नियम भी बना सकती है या उनमें फिर संशोधन भी कर सकती है। इसी आधार पर संसद ने राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति निर्वाचन अधिनियम 1952 और लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 एवं लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 आदि बनाए हैं। अगला है अन्य शक्तियां एवं कार्य। अन्य शक्तियों में भी देख लेते हैं। संसद के पास कई अन्य शक्तियां शामिल हैं। यह देश में विचार विमर्श की सर्वोच्चतम इकाई है। यह राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर बहस करती है। यह तीनों तरह के आपातकाल, चाहे वो राष्ट्रीय हो, राज्य हो या फिर वित्त हो, सबकी संस्तुति करती है। यह संबंधित राज्य विधानसभा की स्वीकृति से विधान परिषद की समाप्ति या उसका गठन भी कर सकती है। यह राज्यों की क्षेत्र सीमा एवं नामों में परिवर्तन भी कर सकती है। यह उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के गठन एवं न्याय क्षेत्र को नियंत्रित भी कर सकती है और दो या दो से अधिक राज्यों के बीच समान न्यायालय की स्थापना भी कर सकती है। देखिए संसद कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कितने सारे पॉइंट संसद के हमने डिस्कस किए इसमें और संसद की पूरी कार्यकलाप को जाना कि किस किस तरीके से वो काम करती है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस करना। अगले वाले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।